एक आखरी सवाल, क्योंकि लोग कहेंगे, आपने उनसे तनाफ के बारे में क्यों नहीं पूछा, और मैं कहूंगा, मैं तनाफ को परिभाशत नहीं कर सकता, लोग मुझसे बहुत सारे सवाल पूछते हैं, और वे जानते होंगे कि मैं आपका इंटर्विय ले रहा हूं, पर ह हम शब्दों में फस चाते हैं, क्या हम, क्या हम तनाफ को कोई परिभाशा दे सकते हैं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, कुछ सालों पहले जब मैं पहली बार अमेरिका गया, जहां भी मैं जाता, सब ही तनाफ मैनेज करने की बात कर रहे थे, मैं वाकई समझ नहीं पा रहा था, क्यूंकि मेरे हिसाब से हम उन चीजों को मैनेज करते हैं, जो हमारे लिए कीमती होती हैं, ठीक है, हमारा बिजनस, हमारा परिवार, हमारा पैसा, हमारी संपत्ती, हमारे बच्चे, हम इन सब चीजों को इसलिए मैनेज करते हैं, क्यूंकि ये चीज़े हमारे मेरे आसपास हर कोई यही बोल रहा था तनाव मैनेज करो मैने कहा तनाव क्यों मैनेज करें मुझे बाद में समझ में आया कि इन लोगों ने मान लिया है कि तनाव उनके जीवन का एक हिस्सा है तनाव जीवन का हिस्सा नहीं है तनाव इसलिए है क्योंकि आप अपने सिस्टम को संभाल नहीं पा रहे तनाव आपके काम की वज़े से नहीं है प्रधानमंतरी तनाव की esquyaаци कर रहे है जब पडासी भी तनाव की शिकायद कर रहे है इनके अलावा हर दूसरा व्यक्ति भी कह रहा है कि उसकी नौकरी तनाव पूर्ण है और बेरोजगार लोग भी तनाव में है उनके पास करने को कुछ नहीं है, तब भी उन्हें तनाव है आप अपने काम से पीड़ित हैं, अगर आपको काम से निकाल दें, तो क्या आप आनन्दित हो जाएंगे? नहीं तो तनाव नौकरी की वज़े से नहीं है, बात साफ है, है ना? बात पस यही है कि आप अपने शरीर, अपने मन, अपनी भावनाओं, अपनी उर्जा और अपनी केमिस्ट्री या किसी भी चीज को मैनेज करना नहीं जानते हैं आप इत्तिफाक से जी रहे हैं, तब ही सब कुछ तनाव पूर्ण है आप ऐसी कार में बैठ रहे हैं, जिसका कोई स्टेरिंग ही नहीं है या आप अपनी कार में बैठते हैं, अगर आप यहां मोडते हैं, तो कार कहीं और मोड़ जाती है आपको तनाव ही होगा, है ना? तो फिलहाल आप ऐसी मशीन चला रहे हैं, इसे समझे बिना आप बस सैयोग से चले जा रहे हैं, जीवन में डगमगाते हुए, आपको तनाव ही होगा तो तनाव आपके काम या जीवन की परिस्थितियों के कारण नहीं है तनाव बस इसलिए है, क्यूंकि आप अपने सिस्टम को मैनेज करना नहीं जानते जिस चीज से आपको तनाव होता है, कोई दूसरा उससे आसानी से निकल जाता है, है ना? सही है तनाव बाहरी चीजों की वज़े से नहीं है बीतरी स्थिति को ना संभाल पाना ही इसकी वज़े है, ना की बाहरी स्थिति को हमारे जीवन की क्वालिटी इसलिए नहीं बदली कि हम अपने जीवन की चीजें बदल देते हैं क्वालिटी बदलती है क्यूंकि हमने जीवन का संदर्प बदल दिया कोई सुन्दर जीवन जी रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि वो सुभ़े उठकर कुछ अलग करता है वो भी टॉयलेट जाता है वो भी दांत प्रश करता है वो भी सामान्य चीजें ही करता है पर उसका जीवन जादूई और सुन्दर है क्योंकि संदर्ब अलग है कुछ लोगों के साथ तब होता है जब वे किसी के प्यार में होते हैं वे वही काम कर रहे होते हैं अचानक किसी से प्यार हो गया और सब कुछ बदल गया क्योंकि उनके जीवन का संदर्ब बदल गया है पर प्रेम से बाहर आने पर फिर से उनके जीवन का संदर्भ बदल जाता है। और वे दुखी हो जाते हैं। अब संदर्भ अपनी इच्छा से बदला जाता है। ये सिर्फ अपनी इच्छा से ही बदला जा सकता है। शायद अपनी इच्छा से दूसरी चीजों को बदलना संभव ना हो, क्यूंकि जीवन की चीजों को बदलने के लिए आपको उस माहौल से इजाज़त लेनी होगी, जिसमें आप मौजूद हैं, है ना? पर जीवन के संभव को बदलने के लिए आपको किसी की इजाज़त की जरुवत नहीं है, ये बाहरी चीजों से बिलकुल भी तै नहीं होता, तो एक दिन, तीन आदमी एक ही जगा काम कर रहे थे, एक और व्यक्ति आया, और पहले से पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो? उसने उपर देखा और कहा, क्या तुम्हें दिखाए नहीं दे रहा? मैं पत्थर काट रहा हूँ, क्या तुम अंधे हो? उस व्यक्ति ने अगले आदमी से पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो? उस आदमी ने उपर देखा और कहा, अपना पेट भरने के लिए कुछ काम कर रहा हूँ. जो मुझे करने को कहा जाता है, मैं वही करता हूँ, मुझे बस पेट भरना है. वो तीसरे आदमी के पास गया और पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो। वो आदमी बहुत आनन्द से खड़ा होकर बोला मैं यहां एक सुन्दर मंदिर बना रहा हूँ। वे सभी एक ही चीज़ कर रहे हैं। पर उस काम का उनका अनुभव पूरी तरह से अलग है। हर इंसान अपने जीवन के हर पल में पूश्किल काम कर रहे हैं। इससे जीवन की कॉलिटी नहीं बदलती। आपके काम का संदर्भ क्या है। इससे जीवन की कॉलिटी बदलती है। है ना। बिल्कुल।